नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल दोड़ादर अपडेट्स में तो दोस्तों जैसा कि आप थमनेल में देखी चुके हैं कि HP सबोर्नेट अलाइट का जो एक्जाम हुआ है 9 फिरवरी 2020 को जो की प्रेलिमिनेरी एक्जाम था multiple choice question इसमें आये हुए थे तो इसका जो है इन्होंने officially answer की जो है इन्होंने जारी कर दी गई है तो ये officially answer की जो है इन्होंने सभी series की जारी करी हुई है तो इस video हम आपको जो है part A जो series A, B, C, D, चारो series की जो है इसमें आपको जो है answer की बताएंगे तो वीडियो को end तक जूर देखें ताकि आपको जो है सही से answer की जो है पता लग सके अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe और बैल आगर को प्रेस कर दिए ताकि आप तक जो हमारी हर notification जो है सबसे पह पॉस्ट करके जो है जो भी आपकी CD है A, B, C, D, चारो में से तो आप जो है उसके answer match कर सकते है तो यह जो है इन्होंने बता रख रहे हैं यहाँ पर answer की of the HPS and AS preliminary examination 2019 held on 9 February 2020 तो यह booklet जो है A की answer की है तो मैं स्क्रोल करता जाओंगा आप जो है वीडियो को पोस्ट करके screenshot ले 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 तो यह series A की जो है answer की है यह और इन्होंने जो है यहाँ नीचे note भी बता रख रहा है इन्होंने हम आपको पूरा बताता हूं इसमें यहाँ पर यह देख सकते हैं आप objection अगर आपको कोई objection है तो उस पर इन्होंने बता रख है कि आपको जो है कोई documentary proof जो है लगाकर performa जो है received from the candidate in person by post through courier तो courier के थ्रू जो है या किसी person के थ्रू जो है आपको जो form है उसको भेजना होगा और उसमें जो है proof लगाना होगा कि यह answer जो है गलत है और किस प्रकार यह गलत है तो courier करना होगा तो यहाँ office of जो है इन्होंने बता रखा है the HPP SC निगम विहार शिमला अब टू 15 February 2020 तक जो है यह आप objection जो है भेज सकते हैं और 15 के बाद जो है entertain नहीं किया जाएगा तो और इन्होंने बता रखा है receipt for objection through email, email के जरिये भी जो है आप इसको भेज सकते हैं इन्हों जो है email यहाँ पर बता नहीं रखी है तो आप जो है website में जाकर जो है आप देख सकते है email तो उस पर जो है आप objection by email या by post जो है आप या किसी person के दवारा जो है आप इसको भेज सकते हैं तो next जो है booklet series जो है बी प्रिमेरी एक्जाम की यह answer की है बी series इन्होंने जो है हर इस series के नीचे जो है note इन्होंने बता रखा है अगर आपको कोई अब्जेक्शन है तो आप जो है इसको भेजें तो यह series बी की answer की है तो लास्ट जो series है booklet D की answer की है यह तो इसमें पेपर में जो है 200 questions जो है आए थे इसमें negative marking युवी इन्होंने रखी थी HPPVST ने तो यह इन्होंने जो है यहां पे फोर्म बता रखा है आपको कैसे जो है यह फोर्म बढ़ना है तो इसके बारे में अब हम बता देते हैं इन्होंने बता रखा है यह दा सेक्रेटरी हिमाचर परदेश प्रविक सर्विस कमिशन शिमला सब्जेक्ट इन्होंने बता रखा है अब्जेक्शन अगेंस्ट अंसर की ओफ हपिएस एड एस प्रिमरी इग्जामिनेशन 2019 हैल्ड ओन नो दो दो जर बीज तो यहां पे जो है आपने अपनी सीरी के बारे में लिखना है कि कौन सी सीरी में जो है गलती है तो यहां एबी सीडी चारो सीरी में से वह आपने चू कौन सा है गलत है और अंसर इंद की डिस्प्लेड और जो अंसर की में जो है कौन सा अंसर जो है डिस्प्ले किया गया है तो आपने वो लिखना है यहां पे और कैंडिट अंसर जो आपने जो अंसर यहां पे बताना है कि A, B, C, D इन चारों अंसरों में से जो है कौन सा ठीक वो अपने यहां पे लिखना है जो अपना अंसर आपने बताएंगे कि यह वाला अंसर जो है ठीक है और यहां पे आप जो है detail of document attached by the candidate in support of his her objection और जो है अपना document जो है आप attach करेंगे यहां पे आप बताएंगे कि यह हमने document जो है attach करेंगे कि यह किस प्रकार से जो है सही अंसर माना जाएगा उनको जो है प्रूफ के साथ जो है आप ये फॉम भर कर जो है बेजे जितने भी कॉर्शन होगे वो आप यहाँ पे जो है लिखकर बैज दिए और अपना जो है यहाँ पे आप रोनमबर और सिग्जिट्चर और नेम आपने दोस्तों के साथ जूर शेर करें इस वीडियो को ताकि उनको भी है है एक्जाम के अंसर की जो है ऑफीशिल एंसर की इनको पता लग सके और अपनी वह मार्क्स पता कर सके कि कितने मार्क्स जो है वह गें कर रहे हैं और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब भी जूर क